अगर आप अप्ग्रेड करने को सोच रहे हो मतलब आपका PC बिल्ड पहले से बना हुआ है और आप अप्ग्रेड करने का सोच रहे हैं कि कौन सा कॉंपोनेट पहले अप्ग्रेड करना चाहिए फाइदे वहां को सबस्क्राइब करना चाहिए और क्या आपको उंपोनेट करना चाहिए कि अगर आप चहले शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने top 5 mouse and top 5 mechanical keyboards के उपर video बनाई भी है हाल फिलाल मैं ही बनाई है चैनल के video section में जाके देख सकते हो या फिर mouse को जो हो उपर i button cards में जो हो लिंक देदूँगा तो वहाँ जाके देख लेना अगर तुमने नहीं देखिये तो उसके अंदर मैंने कुछ अच्छे-च्छे mouse बताये में हैं कुछ अच्छे-च्छे mechanical keyboards बताये में उस videos में अलग-अलग videos है keyboard के अलग है mouse के अलग है तो अगर तुम upgrade करने का सोच रहे हो ये video देखने के बाद तो तुम उन video को देख सकते हो for example तुमको mouse upgrade करना है वीडियो में जाके देखो कौन sum mouse अच्छा है तुम उसमें upgrade कर सकते हो या फिक keyboard में देखो headphones की video जल्दी आने वाली है कि top 5 headphones आपको क्या लेने चाहिए budget से लेके महंगे headphones तक तो उसके लिए भी अगर आपको वो देखने है others पहली category है gamers and दूसरी category है content creators या फिर streamers ठीक है तो उन लोगों के बारे में बात करते हैं so बात करते हैं first category की first category में आते है gamers तो अगर आप एक gamer हो for example अगर आप shooting games खेलते हो like CSGO आप खेलते हो आप PUBG खेलते हो आप Fortnite खेलते हो आप Call of Duty खेल रहे हो कोई भी आप game खेले हो game का main purpose है आपको enemy को shoot down करना है आप अपने enemy को kill करना चाहते हो उसके लिए मैं आपको सबसे पहले recommend करूँगा आपना पहला mouse upgrade करो because अच्छा mouse होगा अच्छा sensor होगा ergonomic mouse होगा लंबे game session के दो आपके हाथ दर्द नहीं होगे आप shoot अच्छे से कर पाओगे enemy उसको आपके निशाने लगेंगे आपको gameplay experience totally जो भी हो चेंज होगे रह जाएगा एक बेकार mouse के मुकाबले एक अच्छा mouse जब upgrade करोगे तो ठीक है keyboard का यहाँ पर उतना function नहीं है keyboard में आप क्या कर लोगे keyboard आप maybe आप cherry MX red switches के साथ भी अगर आप जाते हो तू भी आप WASD कितने fast दबा लेते हो उससे आपके enemy को गोली नहीं लगने वाली हाँ आप weapon switch जो है को करोगे बट still weapon switch करते वे आपको कौँ सा delay देखने को मिल रहा है तो मुझे लगता कि keyboard जरूरी है बट यहाँ पे मैं बोलू हूँ कि जरूरी नहीं है इतना यहाँ पे पहले mouse जरूरी है क्योंकि आपको actually में game का main purpose ही है shooting हाँ कई games और आते हैं जिनमें आपको shooting नहीं करनी है for example rise of the tombulator, shadow of the tombulator इस type की game red dead redemption हाला कि उसमें भी shooting करनी है बट वहाँ पे फिर थोड़ा ऐसा था free roam type का game जैसे GTA इसमें आप थोड़ा enjoy करते हो graphics को car लेके चला रहे हो वो games को एक पल के लिए side रखते हैं वहाँ पे उतना वो नहीं है लेकिन main job के competitive games है वहाँ पे अगर आप खेल रहे हो तो then मैं आपको recommend करूँगा आप mouse upgrade करो दूसरी चीज़ अगर आप competitive खेल रहे हो मैं आपको recommend करूँगा अगर आपका mouse upgrade हो गया हो then आप headset upgrade करो because आपका NME कहाँ पे है उसकी precise location क्या है वो आपकी पीछे है आगे है stereo अगर आपका headphone है फिर अगर आपका game 7.1 surround sound को support करता है and आपका headset भी 7.1 surround sound को support करता है आपको अपने NME की precise locations for example आप PUBG खेल रहे हो PUBG में shooting कहाँ से हो रही है किस location से जो है वो आपकी उपर shooting हो रही है क्या कौन गोली चला रहा है वो सब आपकी locations है वो आपको आपका headset बताने वाला है and उसमें help करेगा आपका mouse enemy को shoot करने में keyboard का वहाँ पर बिल्कुल भी खाम नहीं है बजाए reload का button दबाने के और WSD दबाने के और weapon switch करने के वहाँ पर आपका keyboard ना enemy के location बताएगा ना enemy को headshot देगा वो आपको अपने mouse and आपको headset से ही करना पड़ेगा तो यहाँ पे जो है headphone and एक अच्छा mouse यह required है ना केवल सिर्फ gaming बलकि headphone के और भी फायदे है headphone अगर आप लेते हो normally अच्छा वाला तो आप अगर normally movies देख रहे हो आप TV shows देख रहे हो YouTube देख रहे हो तो वहाँ पे भी आपको overall अच्छा experience देखने को मिलने माला तो headset जो है एक तरीके से overall अच्छा काम करेगा हला कि अगर यह दोनों चीज़ अपग्रेड हो जाती है then मैं आपको recommend करूँ कि तुम तब keyboard अपग्रेड करो क्योंकि keyboard फिर भाद में जो हो थोड़ा mechanical show-off अब बाल लो भाई तुम्हारे अंदर skills है नहीं तुम्हारे पास hardware पिछड़ावा है और तुम एक RGB चम-चमात आओ mechanical keyboard लेके आगे ताकि तुम आपको अच्छा दिखे streamers के लिए भी से अगर आप streamer हो आप game streaming करते हो तो then मैं यही बोलूँगा कि आप headphone और mouse जो है वो अच्छा grade लो क्योंकि अगर तुम एक streamer हो और तुम एक 200 रुपे का mouse यूश करो तो तुमारे viewer क्या देखेंगे वो बोली है इस सच्छा mouse तो मेर पही पड़ा होगा है है ना तो streamers भी आखिरे गेमरी होते हैं तो streamers भी game ही stream करोगे आप और आपके जो viewers है वो जब आपको देखेंगे कि तुम headshot मानने को जिश कर रहे और तुमारे mouse का sensor बेकार है और headshot लगनी रहे अब आप आदमी है इस सच्छा तो मैं खेलता हूँ तो वो तुम्हें unfollow कर लिए तो इस सच्छा है कि तुम अपना hardware upgrade कर लो बात करते है content creators की अब जो content creators है उनके लिए हैं पर choices थोड़ी change हो जाती है content creators देखो अगर आप video editing करते हो कुछ भी करते हो आप तो वहां पे जो हो सकता है आपको keyboard में shortcuts वगएर आप ज्यादा प्रेस करो आप typing wiping करो तो वहां पे जो हो आपको keyboard का main roll आ जाता है हो सकता है आप रात रात भर editing करते होंगे बैट बैट के मतलब आपके काफी लंबे-लंबे sessions चलते होंगे अच्छे armrest वाला एक अच्छे wrist rest वाला keyboard आपके पास होना चाहिए ऐसा keyboard होना चाहिए जिसके आपके उंगलिया ज्यादा थक ना जाएं टारिंग ना हो मुशी टाइप के membrane keyboard आप यूज ना करो और क्योंकि आप लेट नाइट तक एडिटिंग कर रहे हो तो आपके पास एक अच्छा RGB keyboard होना चाहिए जिसके आपको रात में दिखाई दे कि भाहिया कौनसी की कहा में दबा रहा हूँ तो वहाँ पर keyboard important बन जाता है वहाँ पर headphone भी important बनता है क्योंकि headphones में अगर आप editing कर रहे हो तो then of course आपकी audio भी important है जितना अच्छा headphone उतना अच्छे से आप अपने audio की details और उसके अंदर जो भी components है उनको आप सुन पाओगे तो अच्छे से माउस को यहाँ पुतन अच्छा काम है नहीं माउस में आप जात से अपने timeline को इधर से उधर ड्रैक करोगे और वो मुझे लगता है कि एक normal सस्ता सा माउस भी जो करवा देगा हाला कि अच्छे माउस में आपको अच्छे precision मिलेंगे वो अगर आप Logitech का कुछ लेते हो और आपको वो infinity वाला scroll will मिलेगा जिसमा अपने timeline को एक ही बारी में स्क्रोल कर सकते हो बट अगें वो कुछ niche features है कुछ ही लोगों के वो काम आएंगे और बिना उनके भी आपका काम चल जागा तो वहाँ पे आपका keyboard and headphone पहले आता है then mouse आता है उन लोग की बात करते हैं जो है others category के अंदर मालो तुम्हारा PC जो है वो तुम सिर्फ media consumption के लिए use करते हो मतलब YouTube वगरा देखने के लिए कभी कभी कभार game खेलते हो and उतना जादा जो है वो तुमको जो मैं उपर दो category बताई तुम उसके अंदर ने है तुम programmer हो for example तुम coding कर करते हो दिन बर बैटके वहां पर जो है वो तुमारा keyboard जो है वो important बन जाता है या फिर तुम जो है वो कहीना कहीं से निकल के आके 3D modeling करते हो या कुछ भी चीज़ करते हो वहां पर कई जोगा पर 3D modeling में एक अच्छा mouse होना भी ज़रूरी है 3D model of course तुम में जर सो तुम्हा mouse होगा तो तुम्हें तुम्हारे जो लंबे session से उसमें तुम्हारे arms जो है वो हाथ दर दियोंगे वहां पर मैं बोलूगा कि तुम aerognomics को ज़्यादा ध्यान दो बजाए RGB components के headphones वहां पर तुम्हारे important हो जाते हैं क्योंकि तुम अपना PC से जो हो media consumption के लिए use कर रहे हो तो depending on कि तुम क्या काम ज्यादा कर रहे हो तुम प्रोग्रामिंग कर रहे हो तुम तुम एक अच्छा keyboard ले लो जिसके key switches तुम अच्छा soft armrest हो तुम 3D modeling कर रहे हो अच्छा mouse या फिर तुम को ऐसा काम कर रहो जहां पर mouse को दिन भर यूज रहता है या फिर तुम एक normal media consumption के लिए PC यूज कर रहे हो तुम्हारे हाथ मे तुम तुम्हें wrist में pain होना शुरू हो सकता है तुम्हें कई wrist के disorders हो सकते है तो ऒहाँ पे मैं यह recommend करूंग के peng relative memory लो भरे तुम गेमिंग नहीं हेलते लिकिन तुम दिन भर mouse तो hold करके रहते हो न तुम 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 के我不知道 न अच्छा Pentagon R तुम्हारी जरूरते क्या है, तुम्हारा use case क्या है, मैं यही recommend करूँगा, कि तुम अपने हिसाब से लो, gamers and streamers को तुम आने recommend कर ही दिया, कि तुम जो है वो पहले कौन सा component तुम अप्ग्रेड करना चाहिए, बाकि आज की वीडियो में कैसी लगी यह, जो है वो comment section बताना ना बूले, अपने दोस्तों के विच में share and video को like, share and subscribe करना ना बूले, video को ने, channel को subscribe and video को like करना ना बूले, दिन्यावाद बाबाई, take care guys